हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम लोग अपने अकाउंटिंग के दो चैप्टर के MCQ डिस्कस करेंगे। दोस्तों आज के जो MCQ थोड़े से कम है क्योंकि इस चैप्टर से क्वेश्चन कम आते हैं, बट दोस्तों जितने भी आते हैं आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चैप्टर का नाम है Accounting Process और दूसरा नाम है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ठीक है। बट मैं आपको दोस्तों इसके और MCQ प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है ना, ओके। तो आपको MCQ कैसे मिलेंगे, आपको उसके लिए College Nation के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। ये वीडियो बीकॉम एंट्रेंस और एमकॉम एंट्रेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग किसी भी यूनिवर्सिटी का बीकॉम या एमकॉम का entrantceexam देने जा रहे हो, जैसे कि Vidyapeeth, Lucknow, DDU, Harishchandra UP college, तो वहां पे काम आएगा। और अगर आप लोग किसी भी यूनिवर्सिटी का semester exam देने जा रहे हो, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटी कभी-कभी अपने semester exam को MCQ फॉर्मेट में देती है, तो वहां पे भी आपको दोस्तों ये काम आएगा, ठीक है ना, इक्वल काम आएगा, कहीं पे कोई कमी नहीं है, ठीक है। सब्जेक्ट का नाम है financial accounting, जिसको आप लोग बेसिक अकाउंटिंग के नाम से भी जानते हो, ठीक है ना। ये आपके हर यूनिवर्सिटी और हर entrance exam में काम आएगा ही आएगा, ठीक है। अब दोस्तों टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या अपना जो देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन यहाँ पे first step in the accounting process. तो भैया Accounting Process का सबसे पहला स्टेप क्या होता है? सबसे पहला स्टेप होता है आइडेंटिफिकेशन ऑफ ट्रांजेक्शन। कि देखो बहुत सारे बच्चे यहाँ पे क्या करेंगे ना, रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजेक्शन मार के आ जाएंगे, बट दोस्तों आपका यहीं पे आंसर गलत हो जाएगा। ऑप्शन दिया भी यहाँ पे जानबूझ के है। सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन होता है, आइडेंटिफिकेशन, फिर रिकॉर्डिंग, फिर मेजरिंग, फिर क्लासिफाइंग, फिर समराइजिंग, फिर एनालाइजिंग, फिर इंटरप्रिटेटिंग, फिर कम्युनिकेटिंग, ये होता है। तो भैया आपका आइडेंटिफिकेशन पहले होता है। बच्चे क्या मार के आ जाएंगे, रिकॉर्डिंग मार के आ जाएंगे, उनको लगता है रिकॉर्डिंग होगा, नहीं भैया आंसर होगा ये, ठीक है। In accounting basis account ascertaining profit और लॉस। भैया अकाउंटिंग बेसिस के हिसाब से पता करना कि प्रॉफिट और लॉस ये क्या होता है दोस्तों, ठीक है ना। तो दोस्तों चाहे आपको कैश में कोई ट्रांजेक्शन हो, चाहे क्रेडिट में कोई ट्रांजेक्शन हो, उससे मतलब नहीं है। ये कहता है एक्रूअल बेसिस। क्या होता है? Accrual basis. In cash basis expenses are recorded, खर्चों को रिकॉर्ड करते हैं, तभी रिकॉर्ड करते हैं जब भैया सच में पैसा पे किया गया। देखो दो तरीके होते हैं, एक होता है कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग, एक होता है एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। ये आप समझ लो, ठीक है ना। कैश बेसिस कहता है कि भैया जब कैश में कोई पेमेंट आएगी या कोई पेमेंट जाएगी तभी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड किया जाएगा। और ये कहता है चाहे कैश में हो चाहे क्रेडिट में हो, it doesn't matter, भैया उसको रिकॉर्ड करना है, ठीक है ना, चाहे कैश में हो चाहे क्रेडिट में हो। तो दोनों सिस्टम में आप कोई भी सिस्टम को अडॉप्ट कर सकते हो। मैक्सिमम बिजनेसमैन इस सिस्टम को अडॉप्ट करते हैं। अगर आपने इसको अडॉप्ट कर लिया तो होगा क्या कि अगर कैश में ट्रांजेक्शन नहीं हुआ तो आप उसको रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे, अगर उधार में होता तो रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये कहता है in cash basis expenses are recorded, question number third. तो इसका आंसर हो जाएगा जब आपने कैश पे किया हो तभी रिकॉर्ड करोगे ना। In accrual basis of accounting record is made. तो भैया कैश हो चाहे क्रेडिट ट्रांजेक्शन हो, मैंने बताया ना, कोई दिक्कत नहीं है, कभी भी आप रिकॉर्ड दोनों केस में रिकॉर्ड करोगे, चाहे उधार में क्यों ना हो।
दोस्तों अंडर कंपनीज एक्ट और company are required to maintain their accounts according to, तो भैया उनको अपने अकाउंट्स मेंटेन करने पड़ते हैं अकॉर्डिंग टू किसके हिसाब से, तो भैया cash basis, accrual basis, either cash basis और either accrual basis, none of the above. दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान से इसको देखना, ठीक है ना, बहुत सारे बच्चे इसमें गलती करके आएंगे। तो भैया ये आपके मर्जी के ऊपर नहीं है, कंपनीज एक्ट के हिसाब से बोला गया है कि आप एक्रूअल बेसिस के हिसाब से अकाउंटिंग करेंगे, चाहे कैश में हो चाहे क्रेडिट में हो, उससे मतलब नहीं, आपको इसी को अडॉप्ट करना है, ठीक है ना, ओके। अब दोस्तों अपना नेक्स्ट चैप्टर है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। क्या है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ठीक है। इसमें क्वेश्चंस कम थे इसलिए मैंने दोस्तों आपको कम क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा दिया, वरना चैप्टर अच्छा नहीं लगता ना कि छूट गया बीच में। Nature of accounting standard is, भैया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नेचर क्या होता है, ठीक है ना। They direct as how the transaction should be recorded, कि ट्रांजेक्शन कैसे रिकॉर्ड किया जाएगा, सही बात है। They make the financial statement comparable, इससे आप कंपेयर कर सकते हो। They provide information as to on which basis financial statement है प्रिपेयर्ड, ठीक है, ये भी सही बात है। तो भैया all of the above answer हो जाएगा। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आर नीडेड, भैया इसकी जरूरत हमको क्यों पड़ती है। Question number two, to bring uniformity की चीजें यूनिफॉर्म हो जाए, एक हाई बिजनेस की एक जैसी हो जाए। To limit the area within which accountant has to function, कि भैया अकाउंटेंट का काम क्या है, सब कुछ डिसाइड हो जाए। To bring clarity in the accounting terminology, कि भैया अकाउंटिंग की टर्मिनोलॉजी में क्लैरिफिकेशन हो जाएगी, हाँ इसका मतलब ये होता है कंफर्म्ड, तो ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा। Question number third, accounting standard are formulated by, तो भैया इसको कौन फॉर्मुलेट करता है, मैंने आपको चैप्टर में पढ़ाया भी दोस्तों, इसको कहता है by institute of chartered accountant of India, India के अंदर, जिसको आप लोग आई सी ए आई के नाम से भी जानते हो, ठीक है ना, okay. Accounting standard are useful, ये क्या होता है, यूजफुल होता है क्योंकि भैया इन्वेस्टर्स को भी होता है, आउटसाइड पार्टीज को भी होता है, ऑडिटर्स को भी होता है, और ऑल ऑफ द अबव, तो सबको। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड शुड बी, दोस्तों क्या होना चाहिए, शुड बी सिंपल होना चाहिए और अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए, ठीक है ना। चलो तो question number six, adopting of accounting standard is mandatory for, किसके ये मैंडेटरी है, मतलब कंपलसरी है भैया, ठीक है ना। तो ये आपका है कंपलसरी है कंपनीज के लिए, पार्टनरशिप सब बच्चे ऑल ऑफ द अबव मार्क क्या हो गया, ऐसा नहीं है, कंपनीज के लिए कंपलसरी है। तो भैया एज ऑन एक अप्रैल 2020 the number of accounting standard specified by institute of chartered accountant of India. Question number seven, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डी, बत्तीस ठो, ठीक है ना। एक अप्रैल 2020 को बत्तीस ठो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आईसीएआई ने दिए थे, ठीक है ना, ओके। दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको प्रैक्टिस कर लेना, आपके एग्जाम में बहुत काम आएंगे। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना। जितना लाइक सब्सक्राइब आप लोग करोगे उतना यदि आपको इसके एमसीक्यूज हम लोग और प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में, थैंक यू सो मच।